देश की राजधानी Delhi के साथ साथ उत्तर भारत के कई राज्य भीषण गर्मी की मार झेल रहे हैं। ऐसे में सबको यही उम्मीद है कि आखिर इस तपती गर्मी से राहत कब मिलेगी। तो चलिए जानते हैं IMD का मौसम को लेकर क्या अपडेट है और अगले 7 दिन कैसे रहने वाला है मौसम। मौसम विभाग ने नया अपडेट जारी करते हुए बताया कि 23 मई तक ऐसे ही हालात बने रहेंगे। यही नहीं, अभी जो तापमान 45 डिग्री सेल्सियस के करीब है वो कुछ जगहों पर बढ़कर 46 या 47 डिग्री तक भी हो सकता है। इसके साथ ही मौसम विभाग ने बताया कि उत्तर भारत के राज्यों में कब बारिश होगी और लोगों को चिलचिलाती गर्मी से राहत मिलेगी। मौसम विभाग की तरफ से दी गई जानकारी के मुताबिक उत्तर भारत के राज्यों में यानी कि Delhi, पंजाब, Haryana, यूपी, बिहार, Rajasthan में अगले 2 से 3 दिन के दौरान तापमान 2 से 3 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ने की आशंका है। दिन के साथ ही रातें भी गर्म हवा के थपेड़ों वाली हो सकती है। देश के ज्यादातर हिस्सों में फिलहाल गर्मी से राहत नहीं मिलने वाली। वहीं Rajasthan की बात करें तो राजधानी जयपुर में 45 डिग्री से ज्यादा तापमान दर्ज किया गया, जो बॉर्डर एरिया के सबसे ज्यादा तपने वाले जिले बाड़मेर, जैसलमेर और बीकानेर से भी ज्यादा है। मई महीने के तापमान की बात करें तो जयपुर में पिछले 8 साल में सबसे ज्यादा तापमान रहा 19 मई को। देखिए IMD का इसको लेकर क्या कहना है, सुनिए।
देखिए, फिलहाल जोधपुर, बीकानेर, जयपुर, भरतपुर और कोटा संभाग के अनेक इलाकों में अधिकतम तापमान 45 से 46 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड हो रहा है। यानी पिछले 3-4 दिनों से Rajasthan में Heatwave की परिस्थिति बनी हुई है। अगले 2-3 दिन तापमान में विशेष परिवर्तन नहीं होगा, यानी कि जो परिस्थिति Heatwave की फिलहाल चल रही है वो अगले 3 दिन जारी रहेगी। इसके बाद 22 मई से देखेंगे तो अधिकतम तापमान में और 1 से 2 डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी होने की संभावना है। यानी कि पश्चिमी और जो उत्तरी Rajasthan के वो इलाके जहां अभी अधिकतम तापमान 45-46 रिकॉर्ड हो रहा है, 22 से 24 मई के दौरान इन इलाकों में कहीं कहीं अधिकतम तापमान 47 से 48 डिग्री सेल्सियस तक रिकॉर्ड हो सकता है।
मौसम विभाग का कहना है कि पश्चिम यूपी के साथ ही उत्तर प्रदेश के पूर्वी क्षेत्र और बुंदेलखंड में भी तापमान में इजाफा होगा और लू चलती रहेगी। Delhi के लिए तो मौसम विभाग ने रेड अलर्ट ही जारी किया है और NCR के शहरों में ज्यादातर स्कूलों को गर्मी के चलते बंद कर दिया गया है। मौसम विभाग का अनुमान है कि मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भी अगले एक सप्ताह के अंदर तापमान में 2 से 4 डिग्री सेल्सियस का इजाफा होगा। महाराष्ट्र को लेकर भी अनुमान है कि अधिकतम तापमान 3 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ सकता है। वहीं भीषण गर्मी के बीच बड़ी राहत की बात यह है कि मानसून मालदीव होते हुए तेजी से भारत के रास्ते पर आ रहा है। 19 मई को अंडमान निकोबार द्वीप समूह पहुंचा है। अब इसके बाद केरल पहुंचने को लेकर 31 मई का अनुमान है। मौसम विभाग के अनुसार 15 जून तक पूरे देश में मानसून पहुंच सकता है और 15 से 25 जून के बीच उत्तर प्रदेश, बिहार जैसे राज्यों में ये सक्रिय होगा। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर एक अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और चलते चलते एक जरूरी जानकारी, आपको News Nation के यूट्यूब चैनल पर एक ज्वाइन बटन दिख रहा होगा। इस बटन पर क्लिक करके आप चैनल की पेड मेंबरशिप ले सकते हैं। बटन पर क्लिक करके आपको इसके